किंद्र सरकार ने देश भर में COVID-19 महामारी के बढ़ते मामलों के मद्दे नज़र किंद्रिय माद्दे में एक शिक्षा बोड सीब्यासी की दस्मी की परिक्षार रद कर दी है जबकि बार्रमी की परिक्षा स्थगित करने का फैसला किया है देश में करोणा वाइरस संकर्मन के एक दिन में अब तक के सरवाधिक एक लाग चौरासी हजार तीन सो बहातर नए मामले सामने आये हैं किंद्रिय स्वास्ते मंतराले द्वारा जारी किये गए आंकडों के अनुसार अब कुल मामले एक करोड 38,7825 हो गए हैं जबकि 13,00 से अधिक लोग अब भी संकर्मन की चपेट में है समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और उत्तर परदेश के पूर मुख्य मंतरी अकिलेश यादा भी कोरोना वाइरस से संकर्मित हो गए है जांच करताओं को संदे है कि निलंबित पुले सदिकारी सचिन वाजे ने दो लोगों को फर्जी मुटभेड में मार गिराने की यूचन बनाई थी ताकि उड्योग पती मुखेश अंबानी के घर के निकट विस्पोटक समगरी रखी कार मिलने के मामले से उने जोड़ा जा सके पस्चिम बंगाल के मुख्य मंतरी ममता बैनर जी ने विधान सभा चुनाप के चौथे चरण के दोरान CISF की गोली से मारे गए लोगों के परिवारों से बुधवार को मुलाकात की और कहा कि उनकी सरकार अपराधियों को सजा दिलाने के लिए जाँच शुरू करेगी कॉंग्रेस के पूरवद्यक्ष राहूल गांदी ने विदेश में निर्मित कोविड रोधी कीकों के भारत में उपयोग को मनजूरी देने के तैयारी को लेकर बुधवार को महात्मा गांदी के एक कथन का हवाला देते हुए सरकार पर कटाक्ष किया रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने बुधवार को कहा कि राष्टे शिक्षा नीती ना सिरफ अत्याधुनिक और वैश्विक मानोकों के अनुरूप है बलकि यह जितनी व्यवारिक है इसका क्रियानवन भी उतना ही व्यवारिक है वित मंतराले ने बुधवार को कहा कि कोविड 19 महामारी के चलते पैदा हुई एन इस चित्ता के बावजूद पितवर्ष 2020-21 में सारवजनिक निर्गम और राइट इशू के जरिये जुटाए गए धन में क्रमशय 115 फिसदी और 15 फिसदी बढ़ोतरी हुई है केंद्री परेवन मंतरी प्रकाश जवडेकर ने कहा कि भारत जलवायू समंदी अपनी आकंक्शां को बढ़ाएगा लेकिन वह ऐसा दबाव में नहीं करेगा अग खबरें हरयाना से तीन दिन से लापता पानीपत निवासी युवक का शव मंगलवार देरार रोतक में नहर से बरामत हुआ है रितक के शरीर पर जखम के निशान है जिस वज़ा से युवक की हत्या किये जाने की अशन का जटाई जा रही है जेब से मिले आधार कार्ड से शव की पहचान शास्त्री कालोनी निवासी विकास के तौर पर हुई है पुलिस ने उसके परीजनलों को सूचना दे दी है स्वास्ताइभाक की टीम ने जीन के कुमार अस्पताल में छापा मार कर गरभपात करवाने वाली महिला डॉक्टर को गिरफतार किया है और रूप है कि यह डॉक्टर बारा सु रूपे लेकर गरभपात कर दी थी महिला डॉक्टर के खिलाफ PNDT Act के तहट मामला तर्च कर लिया गया है हर्याना के अंबाला जिले के नाराइनगड में संसनी के जवारदात अंजाम की गए ग्यारमी के चातर पर चार युवकों ने जानलेवा हमला कर दिया चातर की हालत गंबील बनी हुई है और उसे PGI चंडिगर्ट रेफर किया गया है हमला वर्चातर के पुराने दोस्त थे जिनके साथ पीडिद की कुछ दिन पहले किसी मामले को लेकर बहस हुई थी समालखा के प्रॉप्टी डिलर ने जहर खा कर आतमत्या कर ली जहर खाने से पहले प्रॉप्टी डिलर ने सुसाइड नोट लिखा नोट में उसने अपने साथी पर उधार लिए साथ हजार रुपए लोटाने से इंकार करने और उसके साथ मार्पिट करने का अरोग लगाया है पुलिस ने चार पेज का सुसाइड नोट प्रामत कर लिया है रितक के बेटे ने समालखा थाने में शिकायद दी है पुलिस मामले की जाँच में जूट गई है पानीपत में तैनाथ हेड मास्टर के डेबिट कार्ड का कुलोंग बना कर ठगों ने 6 बार में कुल 68,147 रुपए उड़ा दिये बेटी की शादी में व्यस्त होने के कारण वे अपना अकाउंट चेक नहीं कर पाई रुपयों की जुरूत पढ़ने पर बैंक पहुंचे तो ठगी का पता चला पीडित बीते चार महीनों से साइबर सेल और थाने के चकर कात रही है जजजर में एक विवाहित की संदिक्द हालत में मौत हो गई उसकी पांच महीने पहले शादी हुई थी अब कुए से शब ब्रामत किया गया है माई के वालों का आरोप है कि उसे मारकर शब को कुए में फैंका गया है इस आरोप के अधार पर पुलिस ने मृत्का के पती, सास, ससुर और देवर के खिलाफ केस दर्जकर आगे की कारवाई शुरू कर दी है चडिकड शहर में चोरी की घटनाएं लगातार बढ़ रही है इस बार चोर एक डॉक्टर के बंद मकान को निशान बना कर लाकों की नगदी और कहने लिए उड़े सुचना पाकर मौके पर पहुंची सेक्टर 59 स्थाना पुलिस ने आईपीसी धारा 380 और 454 के तहट मामला दर्जकर जांच शुरू कर दी है पुलिस खटना स्थल और आसपास के सीसी टीवी कैमरों के फुटेज खंगालने में जुटी है ताकि आरोपियों की पहचान हो सके बता दे के मूल रूप से हर्याना के फरीदाबाद के रहने वाले डॉक्टर के शादी 26 अप्राइल को तै है और वे उसकी तैयारियों में जुटे थे इसलिए इतना कैश और गहने घर में रखे हुए थे और चोरों को इसकी भनक रहे होगी हर्याना के मुक्यमंत्री मनोहरलाल खटर ने रेवाडी में बनने वाले एम्स के लिए 200 एकर जमीन खरीदने को मनजूरी दे दी है इसके साथ ही साथ अन्य परियोजनाओं के लिए सरकार ने जमीन को खरीदने की मनजूरी दी है सबसे वड़ी बात यह है कि इन विकास परियोजनाओं के लिए सरकार ने जमीन अधिग्रहत नहीं की बलकि राजय सरकार द्वारा बनाए गए ई भूमी पूर्टल पर उपलब्द जमीन की खरीद की है हर्याना में करोना से निपटने के लिए लागू करोना कर्फ्यू यानि रातरी कर्फ्यू को लेकर महज 24 घंटे में सरकार ने अपना निरने वापिस ले लिया राजसरकार ने नाइट कर्फ्यू में समय में बदलाब किया है और कर्फ्यू लागू होने के एक दिन बाद ही इसका समय एक घंटे कम कर दिया है अब रात को 9 बजे से सुबह 5 बजे की जगा है रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक करोना कर्फ्यू रहेगा